Janta Ka Aaina में आप सभी का स्वागत है। कोरोना की वजह से महाराष्ट्र के अलग-अलग जेलों में जो कैदी बंद हैं उनमें कोरोना पॉजिटिव की संख्या बढ़ती जा रही है। अभी तक की जो रिपोर्ट आई है उसके अनुसार महाराष्ट्र भर के अलग-अलग जेलों में करीब 250 कैदी कोरोना पॉजिटिव हैं। इसके साथ-साथ करीब 100 जेल के स्टाफ, जेल के अधिकारी कोरोना पॉजिटिव हैं। इस बारे में Bombay high court के चीफ जस्टिस ने खुद suo moto petition के द्वारा इस पर सरकार से सवाल उठाया है कि इतनी बड़ी संख्या में कैदियों को, अ, कोरोना कैसे हुआ और इसके लिए सरकार क्या कर रही है। आपको बता दें, महाराष्ट्र में अलग-अलग जेलों में करीब पैंतीस हज़ार कैदी बंद हैं, लेकिन जेलों की क्षमता सिर्फ तेईस हज़ार कैदियों की है, यानी कि करीब बारह हज़ार कैदी ज़्यादा हैं। कोरोना काल में जब देह से दूरी रखने की बात की जा रही है, ऐसे में इतने कैदियों को ठूस-ठूस के भर देना, ये कोरोना को न्योता देना और कोरोना को बढ़ाना ही हुआ है। तो जो सोशल डिस्टेंसिंग के नियम बाहर लागू होते हैं, सरकार खुद अपने जेलों में क्यों नहीं लागू कर रही है? इस बारे में हाई कोर्ट का ये सुझाव था कि कैदियों को अलग-अलग जगह पर रखा जाना चाहिए और उनके लिए अलग से व्यवस्था करनी चाहिए ताकि कैदियों को दूर-दूर रखा जा सके और जो कोरोना का प्रकोप से उनको बचाया जा सके। क्योंकि संविधान में दिए हुए आर्टिकल 21 जो जीने का अधिकार है वो कैदियों पर भी लागू होता है। अगर कैदी इस तरह से कोरोना ग्रसित हो रहे हैं तो उन्हें ठीक से सुविधा मिलनी चाहिए, उनका सही तरीके से इलाज होना चाहिए, उनको कोविड सेंटर में भर्ती करना चाहिए। ये सारी ध्यान रखने का काम सरकार का है। हाईकोर्ट ने ये भी कहा है कि हर एक मैजिस्ट्रेट को अपने यहाँ पर जो भी अर्जी आती है कि कैदियों को दूसरी जगह ट्रांसफ़र करे तो उस अर्जी को की सुनवाई 48 घंटे के अंदर करनी चाहिए और इस पर सोचना चाहिए कि कैदियों को कहाँ दूसरी जगह अगर रखा जा सकता है तो उनको रखने का आदेश भी देना चाहिए। तो सरकार अपनी तरफ से तो कुछ नहीं कर रही है, लेकिन Bombay High Court ने अपनी तरफ से पहल करते हुए कैदियों में कोरोना का प्रचार प्रसार न हो, उनको सही सुविधाएं मिले, इसके बारे में चिंतित दिखाई देता है। अब इस केस की सुनवाई है 27 अप्रैल को रखी गई है, उसमें आगे के निर्देश हाई कोर्ट पास करेगा। आपकी इस बारे में क्या राय है? क्या कैदियों को अधिक से अधिक जामीन पर छोड़ देना चाहिए? क्या कैदियों को पर्सनल बॉन्ड पे छोड़ देना चाहिए? क्या कैदियों को जेलों में संख्या अगर बहुत ज़्यादा है तो टेम्पररी जेल बनाकर उनको रखा जाना चाहिए और उनको सारी सुविधा देनी चाहिए। क्या कोरोना से पीड़ित कैदियों को कोरोना के लिए बनाए गए विशेष सेंटरों में उनका सही तरीके से इलाज करना चाहिए? आपकी क्या राय है इस बारे में? आप ज़रूर डिस्क्रिप्शन में लिखिए और देखते रहिए janta ka aaina. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और janta ka aaina यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कीजिए। हमारे इन सब कामों के लिए आप अगर मदद करना चाहते हैं तो हमारे चैनल के पेज पर जाकर आप ज्वाइन बटन दबा सकते हैं और वहां पर आप जो भी राशि से आप janta ka aaina को मदद करना चाहते हैं आप वो राशि चुन सकते हैं, क्योंकि स्वतंत्र पत्रकारिता जिंदा रहना बहुत ज़रूरी है। तो देखते रहिए janta ka aaina.